जय जय श्री कृष्णा दोस्तों, बच्चों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल पर। आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि ऐसे कौन से कारण हैं जिनके करने से जीवन में दरिद्रता आती है। भगवान श्री कृष्ण ने कहा है कि अपने जीवन में आने वाले सुख दुख, अमीरी गरीबी के लिए मनुष्य स्वयं ही जिम्मेदार होता है। तो आइए जानते हैं भगवान श्री कृष्ण ने ऐसे कौन से कार्यों के लिए बताया है जिससे जीवन में दरिद्रता आती है। नंबर वन, जिस घर में भगवान को भोग लगाए बिना अन्न ग्रहण किया जाता है उस घर में दरिद्रता निवास करती है, क्योंकि जिस विधाता ने मनुष्य को अन्न धन दिया है अगर वो उसको ही भूल जाए तो ये उसका निरादर है। मनुष्य को कभी दूसरों के हिस्से का भोजन भी नहीं खाना चाहिए। घर में बने भोजन पर अन्य जीवों का भी अधिकार बताया गया है। सबसे पहले भगवान को भोग लगाना चाहिए, फिर गौ माता व कुत्ते का हिस्सा भी निकालना चाहिए। गौ माता में सभी देवी देवताओं का निवास होता है, इसलिए गौ माता को रोटी खिलाना बहुत पुण्य का काम होता है। दूसरा काम है दान करना। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, जिस घर के लोग अपने समर्थ के अनुसार दान धर्म नहीं करते उनसे भी माँ लक्ष्मी रूठ जाती है। दान करने से धन की वृद्धि होती है, इसलिए मनुष्य को दान अवश्य करना चाहिए। तीसरी बात, स्त्री का अपमान। स्त्री लक्ष्मी का रूप मानी गई है। जिस घर में स्त्री के साथ मारपीट हिंसा की जाती है उस घर से लक्ष्मी कोसों मील दूर चली जाती है। जिस घर में स्त्री सदैव आनंदित रहती है ऐसे घर में लक्ष्मी का सदैव निवास होता है। चौथा है मदिरा पान और जुआ। मदिरा पान करने वाले और जुआ खेलने वालों के सभी पुण्य कर्म नष्ट हो जाते हैं। धन का दुरुपयोग करने से माँ लक्ष्मी रूठ जाती है। पांचवी बात है स्त्री पर स्त्री गमन। पर स्त्री गमन पाप माना गया है। कहते हैं कि बाली से लेकर रावण तक, रामायण से लेकर महाभारत तक इस बात के अनेकों उदाहरण मिलते हैं कि पर स्त्री की चाहत रखने वालों का अंत एक ना एक दिन अवश्य बुरा होता है। इसलिए अपनी स्त्री के अलावा पर स्त्री की तरफ देखना भी पाप है, इससे माँ लक्ष्मी रूठ जाती है। तो दोस्तों, बच्चों, ये थे वो पांच कारण जिनके कारण घर में आती है दरिद्रता। आज के लिए बस इतना ही। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय जय श्री राधे।